हेलो गाइज, वेलकम बैक टो आर चैनल एनस लेर्निंग, आज के सेशन में हम एडिशन अफ डैसिमल नंबर सीखने वाले हैं, सबसे पहले इसका लिखने का सिक्वेंस क्या होना चाहिए, 0.2, डैसिमल के नीचे ही आपको डैसिमल लिखना है, 0, 1st term के नीचे is 1st term and decimal के बाद, 1st term के बाद, 1st term, so add करेंगे, 3 plus 2 become 5, decimal same as it is, 0 plus 0, 0, question number 2, similarly, question number 2 is, 2.5 plus 0.9, 2.5, decimal के नीचे decimal, के नीचे 1st digit and decimal के बाद, 1st digit के नीचे 1st digit, plus 5 plus 9 become 14, 14 का फूर यहाँ पर, write decimal same as it is, और केरी ओवर the next number, 2 plus 1 become 3, next question, question number 3, 6.7 plus 9, यहाँ पर हमारा 1st term में decimal है, लेकिन 2nd term जो है addition का, उसमें decimal नहीं है, तो इसे कैसे solve करेंगे, 1st term write, 6.7 लिख लिए हमने, plus का sign 9, decimal के नीचे, decimal जैसा हमेशा लिखते हैं, बट यहाँ decimal के पीछे कोई number नहीं है, तो हम वहाँ पर 0 लिखेंगे, and add, 7 plus 0 become 7, decimal same as it is, 6 plus 9 become 15, question number 4 is quite different, difficult, here 69.52, decimal के नीचे decimal, decimal के बाद वाला डिजिट, 69, यहाँ पर एक ही टम है, decimal से पहले, जिबके फर्स टम में जो है, डो डिजिट है, तो फर्स डिजिट के नीचे लिखना है, आपको 3, सेकंड डिजिट के नीचे नहीं लिखना है, 9 plus 2 become 11, carry over the next number, 5 plus 1, 6, 6 plus 6 become 12 का 2, carry over next number, 9, decimal, 9 में 1 plus करेंगे 10, 10 में 3 plus किया 13, and 1 carry, 6 plus 1, 7, बहुत ईजिए है, similarly, question number 5, 6, 9, plus decimal, 35, 8, 0, 80, जहां पर numbers नहीं हैं, वहां पर आपको 0 लगा देना है, 0 में 0 प्लस किया 0, 9 में 8 प्लस किया 17, 1 carry, 6 plus 5, 11, 11 plus 1, 12, 2, and right carry, 1 plus 3, 4, decimal number समझ में आया होगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए, बाई बाई, अल्फे हैं, तढूये कोणी से थे रच में, विप्दान रहाँ और लगा एंप। कर दोटने से 15, 6 बाईर, यहां अल्ब होगा,